एक दिन्दा दिल आवाज, एक दिन्दा दिल शक्त, उनी ने हम से चेंग दिया आज किशोर कुमार भी तारीख का एक पन्ना बन कर रह रहे किशोर सहब बिलाने से, एक पूरा का पूरा, फिल्मी गीतों का एक दौर, एक अध्याय, आज खत्म हो गया किशोर सहब एक ऐसे इंसान थे, एक ऐसे एक्टर थे, एक ऐसे गायक थे, इन्होंने फिल्मों में एक तरह की करांती लाई थे, एक चोश पैदा थिया था, फिल्मी गीतों के अंदर, उनकों गीतों को फिल्मों के ऊपर परदे के ऊपर एक्ट करने वाले को उस जिन्दा दिली के साथ काम करना पड़ता था, आज उस शक्स सक अपनी आवास छोड़कर चला गया, मालिक उनकी आत्मा खुशान्ती दे, हमारी फिल्म इंदर्स्ट्री को किशोर सहब के जाने से जिस आत्मा पुशा है, गीतों में जो एक रौनक एक जोश इनकी चले जाने से खत्म हो चुका है, उनकी आशिरवाद और उनकी दुआउं से आगे आने वाला संगीत अले खुले किशोर सहब की याद बनी रहे, अब तो सिर्फ इतिहास के इंपन्नों को दौरा आजा सकता है, रफी, मुकेश सहाब और किशोर सहाब, ये दौर आज खत्म हो गया। आजसे मौके पर आप लोगो तो मुझे धार ही देनी चाहिए। मेरे सबसे छोटा भाई था कि वस्पैरा भाई था हमां। ये गोद में खिला है मैंने, मेरे साथ 19 साल चोटा, बाप जैसा था मेरे सबसे समझाता हूँ। लेकिन ये अजीब बात है कि छोटे को सबसे पहले जाना पुड़ा। मैं एक धक्का भी मुझे कुछ दिन पहले लगा। मेरे जब अपनी का ध्यानत हो गया। ये दूसा धक्का लगा मुझे। समलते समलते नहीं परना मुझे। मैंने अपना भाई तुक्वया। हिंदुस्तान का सबसे बड़ा कला कर गिया। लेकिन मैं सिद्दे के वारुत में मिलने सकूँगा। ये मुझे बहुत दुक्र है। एक एक हथी हथी हमारे गीत में से के लिए ये। जिसका खौला और कभी भी पूरा नहीं किया जा सकेगा। वो दुनिया को हसाते थे, खुश करते थे। और उन्होंने अपनी एक ऐसी जगा बना दी थे। जो आने वारे बहुत सालों तक शायद भरी नहीं जा सकेगी। बहुत ही ज्यादा हस्मक और कभी-कभी बहुत ही संजीदा हो जाते थे। मुझे तो भी एक दुम्हीने पहले ही उनके साथ लंदन और अरफिश्टूप में जाके एक सवभा के फराप्त हुआ था उनके साथ रहने था। इतना प्यार देते थे। इतना प्यार जाहिर करते थे। उनकी कला के अनुसार मैं क्या सकता हूं के उनकी जगा को पूरा दम्हें के जिए शायद बर्सा चक कोई हिना थे। किसको पता था कि बारा तारीक के सुबा गैरा बज़े से शाम के सवभा 6-6 बज़े तक मैं और किशुर दादा गाना का रहते। और उस गाने में उन्हें मुझे इतना हसाया और इतनी नकले कर रहते कि मेरा गाना दो-तिन बार रेतेग भी हो गया। फिर मैंने उनसे कहा दादा आप उस तरब देखिए इज़र देखिए मतने तुम्हे गान नहीं से कूँगी इतना हसाने वाला आदमी क्या पता था कि तेरा तारीक को शाम को सवाच्षे बजी जब मैं उनके घर पहुंची तो उनको लेते हुए देखा हमेशा के लिए लेद गए थे मैं सोच रही हूँ कि फिल्म संगीत के लिए मेल सिंगर तीन पिलर से हमारी रफी साब, मुकेश साब और किशुर जागा किशुर बगा के जाने से ऐसा लगता है कि फिल्म संगीत के तीनों पिलर चले गए हैं और अब इतना अच्छा सिंगर आना अधिकर तो हुआ नहीं, पता नहीं मेरे सामने होता है कि नहीं वो जो गाना हमने गाया था वो आखरी गाना उनके लाइफ का और उनके साथ का मेरा वो आखरी गाना था मैंने और उन्होंने करीब करीब 40 साल एक साथ काम किया बहुत गाने गाये और वो हमेशा हसाते रहते थे इतना हसाने वाला आदमी चुपोगे भगवान उनको शालते थे पर कभी जिन जी में ऐसी गटनाय गट जाती है कि दिल मानने को तयार ही नहीं होता है तीन-चास दिन पहले ही हमारी इरादा पिखे की रेकोर्डिंग थी जिसमें किषोदा गाने वाले थे तो मैं जब स्टूडिय में एंटर हुआ तो किषोदा भी उसी टाम एंटर हो रहते है कि उनको दो रेकोर्डिंग की और जल्दी जाना था है तो हम पहुंचे तो लिप बंद हो गई तो मैं किषोदा ठेड़िये में जब चालो करा तो बोले नहीं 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 चलो चड़ जाते तो इतने मेरे से भी फास ओ बचड़ गए और देखा तो उनको कोई मजाट नहीं कुछ नहीं किषोदा पुले आई तो यहीं मजाज लेकिए उसके बाद एज जरूर नहीं के मजाग चलती है मजाग चलती रही तेनों ने मुझे का कि चलेंजी और तीन चार जो दुसकाल के प्रगाम करने उसका क्या हुआ जल्दी करो अपने पुले करना चीए मेरा कि चलत जरूर नहीं मेरा बाती गाना उना करना उसके बातीक सिर्का में जोफ नहीं और ट्रीऐ का सफर क्या नहीं कि शुदा की कमी पुरी होना बहुत ही मुश्किल लग रहा है। कि शुदा की कमी समझ में नहीं नहींदा कैसे मैसूस हम कर सकते हैं कुछ कहने के लिए शब्द नहीं है मेरे पास प्रहु इनके आत्मा कुशानती है। सारे संगीत का इतहाद यह है कि इसमें साथ सवर होते हैं। मैं जब भी किशोर जी से मिलता था इनका आपने ये बात गलत था दी है। कि शाह सवर होते हैं, आपके गले में कितने सो रहें ये कोई नहीं जान सकता। और एक ऐसी चीज हमने खो दी जिप प्रमात्मा ने हमसे चीन लिया इतने हस्मुक और मैं उनसे हमेशा कहा जबता था आप एक्टिंग भी कीजिया आप सबसे बड़े एक्टर हैं आदाब क्या खुदा से अपने गुनाओं की माफी मांग रहे हो असलम जी हाँ आज जब उसके खुदूर में सजदा किया तो ऐसा लगा कि परवर्दिगार मेरे सारे गुनाओं माफ कर देगा खुदा के हुदूर में हो सकता है असलम के तुम्हारे गुनाओं माफ हो जाएं लेकिन इस दुनिया के भी अपने कुछ उसूल है अपने कानून है जिनके आगे तुम्हारे गुनाओं कभी माफ नहीं हो सकते आप ठीक कहते हैं साब आज़ादे की तमना में जेल से जरूर भागा था मगर बाहर आकर मैंने महसूस किया कि सारी जिन्दगी एक कैद के सवाय कुछ भी नहीं असलम ये क्या कर रहा है अपने आपको कानून के हवाले करना चाहता है क्या तो समझता है कि तेरे पकड़ जाने से बच जाएगी नहीं कभी न कभी कानून सचाई को सामने ले ही आएगा और ये मासूम की जंजीरों में चख़गी जाएगी यही मौका है इस लड़की के अहसानों को बतला चुकाने का भाग जा स्लम भाग जा भाग जा तेरी को रबाध NOTE मासूम की जंदे की बचा सकती है तेरी खुर्बानी मासूं की जिनने की बचा तकी है मुकेश जी और रुफिस साफ की चले जाने के बाद एक बहुत बड़ा साया हमारे सर पर था किशुरदा का जो वो भी आज हम से छिन गया है जैसे एक बाप के सर पर बच्चे का साया होता है तो वो जिस तरह बेफिकर रहा करते हैं वो शल्गूत करते हैं शरारते करते हैं वैसे हमारे संगीत की दुनिया में आनम था कोई जिम्मेगार जो नहीं थी कि यह इतना बड़ा साया हमारे सर पर जो था लेकिन बहुत साया भी अब हम से छीन लिया गया है हमारे पुज किशोरदा जी के जाने से जो कमी हुई है वो कभी कभी भी पूरी नहीं होगी जिस तरह हिंदुस्तानी फिल्म संगीत की गाने का जो तालूख है उसका एक आध्याय खतम हो गया है और मुझे नहीं लगता कि इस तरह की फिल्म माध्यम में जो फाइनेस सिंगिंग होती है वो वापस दुबारा सुनने को मिलेगी हम लोगों ने फिल्मों में उनको देखा भी है कितने जबरदस कॉमीडी करते थे और चूंकि गाने की वज़े से मेरा उनके साथ बहुत नजडिक सम्मन्द हुआ ये मेरी खुशकिसमती कि उनके साथ काफी सारे गाने को गाने गाने को मेरे को मौका मिला और इतने प्यार से वो हम सब लोगों को जितने भी नए सिंगर है उनके साथ गाते थे बहुत हसाते थे जिंदगी का बहुत मजा लेते थे और दूसरों को भी देते थे हाए रोके मेरुका चाया अंधी आरा आज भी नाउन आई आयान खेवन हारा एक दिन आउन आई आयान खेवन हारा एक दिन आउन खेवन हारा बहुत बहुत मुश्किल है जब तक संगीत रहेगा तब तक किशोर्दा के आवाज असे हमारे दिलों में कानों में गुंचती रहेगी आज इंडिस्ट्री के लिए बहुत बड़ा लाउस है कि किशोर्दा हमारे बीच नहीं है इतने अच्छे आर्टिस्त थे कि उनके भी ना कुछ समझ भे नहीं आता है कि कैसे इंडिस्ट्री में लोग और के भी किशोर्दा के गाने नहीं सुन पकते पर आज हमारे बीच नहीं रहके भी उनके आवास हमेशा के लिए हम लोगं के भी जरूर रहेगी ऐसे वक्त पर कुछ भी कहना बहुत मुश्किल है सही शर्द नहीं मिलते है एक बहुत-बहुत महान कलाकार जिनका जोर नहीं एक बहुत-बहुत-बहुत-बहुत थे नहीं थे वो हम लोगं कबहुत पर अवाज थे जिनियन्स नहीं आर्टिस पूंस्डीत में श्तुनीगे नहीं देखा और हर स्टाइल का गाना गा सकते थे और बड़ा प्यार था इनके अंदर हमसे जबी मिलते थे गले मिलते थे कि शुर गया उसकी रिस्प्लेश्मेंट थे याद रहेगा यही एक पहती शुर उसकी आदमनों को शांती थे बाकि लोग कहते हैं मर गया मैं कहतूं नहीं वो तो अमर हो दे जब तक उसके आवाज है जिन्दा ही रहेगा जिनको बगवान कुछ नहीं देता तो दौलत छोड़ जाते हैं जाइदाद छोड़ जाते हैं अमपायर छोड़ जाते हैं और जिनको बगवान कुछ कुछ जी गिफ देता है वो अपना नाम छोड़ जाते हैं क्योंकि हजारों साल तक नहीं खतम हो सकता उन में से एक कि शुमार गीद गाए और कुछ समय नहीं आता कि ये सद्मा हम लोग कैसे बरदाश करें और क्या कहें मुकेश साहब गए फिर रफी साहब गए अब ये भी चल दिये हमारे फिल्मी संगीत ती दुनिया में अंधेरा यांधेरा ठा गए कि शूर दादा आज हम में हम बीच से हमें छोड़ कर अपने परिवार अपने दोस्तों को अपने चाहने वालों को छोड़ कर चले गए हैं मेरा तो एक पर्सनल दोस्त पर्सनल लॉस है क्योंकि हम लोगों ने एक अथ्य स्टगल की सुष्की टू में पहली या दूसरी पिक्चर मेरे साथ वो हीरो थे हम और महमूज भाई और किशोवदा हम लोग वापस में अपने इस्टगल की बातें करते थे कैसे होगा हम तुझे तब चलता रहता था किशोवदा ने घूंगरों की तरह बज्टाइश रहा हमें गा कर मेरे उस जित को अमर कर दिया तब से लेकर आज तक बहुत से गीर गाए और मैं तो यही दूआ करूँगा कि उनकी आत्मा को किशोवदा जहां भी रखिए आराम से रखिए च किशोवदा फिल्मी दुनिया के संग्री वर्ड में एक गायक ही नहीं बलकि एक अपनी तरह की कुई यूग थे इतना अच्छा विनेता इतना अच्छा गायक इन दोनों का संगम बहुत कम बिलता है मेरे हिसाब से किशोवदा एक परफेक्ट आर्टिस है नाटियस संगीत और नित्र तीनों शास्त्रों का ग्यान था उनको और सब लोगों के लिए आने वाले जनरेशन और सब कलकारों के लिए बहुत बड़ी एक सोर्स अफ इंस्पिरेशन थे बहुत दुखुआ है आज सब हमको कि हमारी इस दुनिया से एक बहुत अच्छा कलकार चला गया मालूम नहीं अभी इसकी जगा कब पूरी होगी और कैसे पूरी होगा हम लोग का संबंद करीब 40 साल से रहा है मुझे याद है वो दिन जब पहले दसे हम लोग ट्रेन में मिले थे अकला दुबला से एक लड़का गले में मफलर हाथ में छड़ी घुआते हुए हम लोग मालाड स्टेशन पो उत्रा करते थे और वहा से पैदली जाते थे वॉम्मे टखिज काम करने लिए हाला कि किश्ओर की बड़े भाई बॉमे टॉकिज के मालिकों में से एक थे लेकिन किश्ओर ने कभी वी यह जाहिर नहीं होने दिया कि हम बड़े वाई की कंपनी में जा रहे हैं ह। हमेशा इधर उद resulting काम मांगता रहता है कि मुझे भी कुछ गवाओ, मुझे भी कुछ एक्टिंग करवाओ और हर एक के साथ में इतना मिल जूनके, इतनी अच्छी तरह से बातशीत करना मुझे वो सब मनजर अभी तब भूलता नहीं है एक पिक्चर मुझे को चांच मिला, एक पगले का रोल था, एक गाना उसने गाया था चिक बम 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 चिक चक बम बम कुछ ऐसे गाना था इतना वो गाना फेमस हुआ, जिस पार्टी में जाता किशोर, उसी वक्त वो लोग फर्माइश करते हैं यह गाना फेसे सुनाओ, यह गाना फेसे सुनाओ पुराने मुझे डिरेक्टरों में से वो खेमचन प्रक्राश जी के बहुत स्यादा पिट था यह कि खेमचन जी ने उनसे बहुत अच्छ अच्छ गाने गवाए हैं उस गमाने में और वो गाने आज भी लोगों के दिलों में भूचते रहते हैं आज इसा लगता है कि मेरे एक छोटा भाई चला गया है जो इंडस्ट्री के लॉस हुआ जो लोगों का लॉस हुआ वो तो ही है पर्शनल मैं समझता हूँ कि वो मुझे कहा करता था कि हम लोग चार भाई हैं दादमोनी तुम मैं और अनुप एक फैमली की तरह थे आज हमारा भाई समस पिछड़ किया है उसकी आवाज चारो तर प्रूंक्ती रहेगी बस यह एक समस ना है कि सब लोग उससे पसंद कर रहे हैंगे और वो हमेशा इस दुनिया में आमद आएगा इतना ही कहना चाहूंगा कि संगीत छित्र में तीन महान कलाकार जो आर्टिस्ट और एक्टरों के लिए उनकी आत्माई थी मुकेश चंजी, मुहमद रफी और किशोर कुमार था यह आखरी स्टम भी आज चला गया हमने से किशोर एक ऐसे कलाकार थे जिन्होंने अपनी शख्षियत संगीत के जरीए अपना आप और अपने स्टक को पूरी तोर से लोगों के दिलों में बसा लिया था किशोर रहे या न रहे वो तो सदा ही लोगों के दिलों में रहेगा और यही हमारी प्राष्णा है कि जिन कलाकारों ने लोगों के दिलों में अपना वास किया हुआ है वो अमर है हम सब की तरफ से ये श्रधानजली हम अर्पित करते हैं झाल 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 झाल